हेलो गाइस, गुड इवनिंग, नमस्कार। फिर से आप सभी का आपके हमारे यूट्यूब चैनल में स्वागत है। और आज भारत की महारत्न कंपनी के साथ मैं फिर से एक और नए वीडियो की शुरुआत करने वाला हूं। अगर आप सरकारी नौकरी की तैयारी कर रहे हैं तो खासकर आज का वीडियो जरूर देख सकते हैं। जी हाँ, अड़तीस हज़ार से अधिकतम सैलरी पा सकते हैं और एकदम सरकारी नौकरी होगी। ये गवर्नमेंट जॉब रहने वाली है, खासकर उन विद्यार्थियों के लिए जो ONGC में नौकरी करना चाहते हैं। जी हाँ, जो भारत की महारत्न कंपनी है और एम आर पी एल के तहत इसमें ऑनलाइन एप्लीकेशन और नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। बिना पैसों का क्या सीन रहेगा, आखिरकार बिना पैसे आप लोगों को कैसे मिलेगी नौकरी, तो आज इसी के ऊपर बात करेंगे। जी हाँ, काफ़ी अच्छी पोस्ट है, महिला पुरुष दोनों ही इसमें अप्लाई कर सकते हैं। ऑनलाइन एप्लीकेशन होगा और ऑनलाइन फॉर्म भरने के लिए आप लोगों को विज्ञापन और इसका सिलेक्शन प्रोसेसर देखना होगा। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज की इस अपडेट को। जो भी डाउट हो कमेंट कर सकते हैं। जो नए विद्यार्थी हैं हमारे चैनल पे तो चैनल को कर सकते हैं सब्सक्राइब। जो भी डाउट हो आप हमारे इंस्टा या टेलीग्राम ग्रुप पे भी आ सकते हैं। तो देखिएगा, ये ONGC या एम आर पी एल के अनुसार रिक्रूटमेंट की गई है। इसकी रिक्रूटमेंट की बात करें तो नॉन मैनेजमेंट की वैकेंसीज हैं और ये क्वालिफिकेशन इसके अंदर क्या रहेगी उसके नोटिफिकेशन के जरिए बात करेंगे अपन। और लेकिन वैकेंसी की जो पद की बात की जाए तो उसमें मैनेजमेंट की वैकेंसीज होगी, यानी कि पोस्ट ये वाली रहने वाली है आप लोगों के लिए। अब इस पोस्ट के लिए आयु सीमा क्या रहेगी उसकी बात करें तो यहाँ पे अट्ठारह से अट्ठाईस वर्ष तक का युवक इसमें अप्लाई कर सकता है। लेकिन अट्ठारह से अट्ठाईस वर्ष वही विद्यार्थी अप्लाई करेगा जो जर्नल और ओबीसी के कैटेगरी का है। एससी एसटी कैटेगरी का अलग अलग रिजर्वेशन होगा। जैसे कि आप अगर एससी एसटी कैटेगरी के हैं तो 33 वर्ष तक का युवक इसमें अप्लाई कर सकता है। लास्ट इसमें गवर्नमेंट के अनुसार जो रिजर्वेशन की सुविधा मिली है वो भी यहाँ पे मिल चुकी है। एप्लीकेशन फीस क्या रहेगी उसकी भी अपन बात करेंगे। एप्लीकेशन फीस के लिए आप लोगों को बता दें, जर्नल और ओबीसी को भी पैसा देना होगा, जबकि एससी और एसटी कैटेगरी के लिए नो फीस रहेगी। आखिरकार क्यों रहेगी उसका भी अपन आगे बात करेंगे। बिना पैसा नहीं देने का उसका कारण यहाँ पर रहेगा। अब इसी दौरान अपन बात करें सिलेक्शन प्रोसेसर के बारे में। जी हाँ, सिलेक्शन प्रोसेसर किस तरीके से रहेगा, आखिरकार ONGC में रिक्रूटमेंट जारी की है तो क्या इसमें सीधी वैकेंसी होगी, क्या इसमें इंटरव्यू की बेस पे नौकरी होगी, तो इन सारे सवालों के जवाब अपन इस विज्ञापन के तहत दे पाएंगे। तो देखिएगा, ये इसका ऑफिशियली विज्ञापन है और ऑफिशियली साइट पे जाके आप इस विज्ञापन को देख सकते हैं। इसके अंदर छोटी से लेकर बड़ी तक सारी डिटेल्स इसमें दे रखी है। ये विज्ञापन कल करीबन तेईस चौबीस मई को जारी किया गया था और इसमें देखिएगा ये रिक्वायरमेंट हो गई, ये पोस्टों की संख्या हो गई, जिसमें chemical, electrical, मशीनर और केमिस्ट्री और ड्राफ्टमैन और कई ऐसे अन्य पद हैं जिसमें आप लोग आवेदन करेंगे। अब आप किस पोस्ट के लिए आवेदन करना चाहते हैं तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं। अगर पोस्ट आपने ड्राफ्टमैन की चूज की है तो सिर्फ इसमें जर्नल का ही विद्यार्थी अप्लाई कर सकता है, E W S, O B C, S C, S T category का नहीं कर सकता। अगर आपने इलेक्ट्रिकल की पोस्ट के लिए आवेदन किया है तो अच्छी बात है, इसमें जर्नल और ई डब्ल्यू एस के विद्यार्थी, S C, S T category के विद्यार्थी भी अप्लाई कर सकते हैं। आयु के लिए अट्ठाईस वर्ष जनरल और ईडब्ल्यूएस के लिए होगी, एनसीएल के ओबीसी एनसीएल के लिए इकतीस वर्ष रहेगी। जबकि अपन बात करें इसमें और अदरवाइज एससी एसटी कैटेगरीज की तो यहाँ पे 18 से 38 वर्ष भी रहा है और 41 वर्ष भी इसमें दे रखा है। I hope ये पॉइंट भी आप लोगों का क्लियर हो चुका होगा। तो दोस्तों पोस्टों की बात की जाए तो इसमें 50 पोस्ट टोटल दे रखी है और इसमें पोस्टों के लिए जो डिप्लोमा है उनके लिए रिक्रूटमेंट की गई है। क्वालिफिकेशन की बात करते हैं, आखिरकार इसमें क्वालिफिकेशन क्या रहने वाली है, आखिरकार जो विद्यार्थी अगर इसमें आवेदन करेंगे तो किस क्वालिफिकेशन के आधार पर कर पाएंगे। तो यहाँ पे एक एक पोस्ट के अनुसार मिनिमम क्वालिफिकेशन देखिएगा सबके लिए यहाँ पे दे रखी है, आप किस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। chemical के लिए थ्री थ्री इयर्स का डिप्लोमा वर्क एक्सपीरियंस है आपके पास तो भी आप लोग लगा सकते हैं। अब इसमें electrical वाले विद्यार्थियों की बात करें तो electrical के लिए तीन साल का डिप्लोमा वर्क एक्सपीरियंस है मिनिमम, वो भी आप लोग लगा सकते हैं। mechanical के लिए आप लोगों को मिनिमम आप लोगों को थ्री इयर्स का डिप्लोमा और सिक्सटी परसेंट पास आउट के साथ केमिस्ट्री और ड्राफ्टमैन की बात करते हैं, ड्राफ्टमैन के लिए भी I T I O sorry diploma मांगा गया है सिक्सटी परसेंट पास आउट के साथ और एक्सपीरियंस मांगा गया है। अब रही बात पोस्ट की, अब अभी इनके अंदर नौकरी कैसे करनी है और आ, क्या किस तरीके से सिलेक्शन होगा उसकी भी बात करें तो यहाँ पे सिलेक्शन प्रोसेसर के लिए आप लोगों को एग्जाम देनी होगी, रिटन टेस्ट होगा। रिटन टेस्ट किस तरीके से, क्या ऑनलाइन होगा रिटन टेस्ट, तो वो भी यहाँ पे देख सकते हैं। 120 नंबर का पेपर होगा, 120 मिनट के अंदर आप लोगों को क्वालिफाई करना होगा, पेपर्स को क्लियर करना होगा, जिसमें मल्टी जनरल जीके आएगी, मैथमेटिक आएगी और रीजनिंग आएगी। चालीस बीस क्वेश्चंस के इस तरीके से आप लोगों को एक सौ बीस का पेपर रहने वाला है। एप्लीकेशन फीस की मैं बात करूँ तो एप्लीकेशन फीस एससी और एसटी कैटेगरी को नहीं देना, जबकि ओबीसी और जनरल कैटेगरी को एक सौ अट्ठारह रुपये देना होगा विथ जीएसटी के साथ, यानी कि जीएसटी के साथ एक सौ अट्ठारह सौ रुपये अट्ठारह रुपये आप लोगों को एप्लीकेशन फीस देना होगा। एससी और पीडब्ल्यूएड कैटेगरी को और एम्प्लॉय रेगुलर बेस पे उनको कोई किसी प्रकार का एप्लीकेशन फीस नहीं देना। तो I hope कि ये सारी चीज़ें आप लोग समझ चुके होंगे। इसके ऑफिशियल साइट की बात करें तो यहाँ से नया रजिस्ट्रेशन के जरिए आप लोग इसका फॉर्म भी भर सकते हैं। तो गाइज एक छोटी सी अपडेट दी है, वीडियो कैसा लगा, अच्छा लगा तो प्लीज़ कमेंट में मैसेज कीजिएगा और वीडियो अभी तक भी लाइक नहीं किया तो लाइक कर दें। और ये देखिएगा इसके ऑफिशियल साइट का लिंक आप लोगों को नीचे मिलेगा ताकि आप लोग इसमें अप्लाई कर सकें। तो दोस्तों आज का इतना ही, नए अपडेट के साथ फिर एक और नए वीडियो की शुरुआत करेंगे। कैसा लगा कमेंट में जरूर बताएं। Thank you, जय हिंद।